अब हम रिलेशंस में दो चीजों की चर्चा कर चुके हैं कि मनुष्य को जीने के लिए कर्म करना पड़ेगा, बच नहीं सकता, है ना। बहुत हुआ और काम चोरी की हद हो जाए, बदमाशी की हद हो जाए और बिन कुछ किए बड़ा पाना हो तो दो ही उपाय है, या तो चोरो डाकू बन जाओ, हालांकि तीसरा उपाय भी अब निकल आया, नेता बन जाओ, और नहीं तो पंडित मौलवी पादरी बन जाओ। कोई भी, जब बहुत थक जाओ ना तो कई चेहरे ऐसे हैं जो भगवा उगवा पहनने छा जाएं, कोई दिक्कत नहीं है क्या, आराम से। और मूर्खों की दुनिया है, आप गाली देते रहोगे, जितनी ज्यादा गाली दोगे, जितना कहोगे तो काफिर है तो पापी है, उतनी आपकी सेवा करेंगे। देखो कितना मरा हुआ, डरा हुआ और सोया हुआ आदमी, कल्पना करो। अब हम समझते हैं कि यार सब कुछ होते हुए भी इतनी गड़बड़ कैसे हो गई। गड़बड़ बहुत बड़ी हो गई है, क्योंकि मैं ये मानने को तैयार नहीं हूं कि मनुष्य जीवन में कष्ट आ सकते हैं। मैं ये मानने को तैयार नहीं हूं कि मनुष्य मनुष्य मिले और महारास न हो जाए। मैं ये मानने को तैयार नहीं हूं कि मनुष्य असफल भी हो सकता है। मैं मानने को तैयार नहीं हूं। मैं तो जानता हूं कि हो ही नहीं सकता, संभव ही नहीं है। प्रकृति ने सब सेट करा हुआ था, फिर मनुष्य को भेजा है। आप अपनी कीमत समझो कि चांद, तारे, हवा, पानी, सिस्टम, बॉडी, खाना पीना, शौक, मौज, क्रिएटिविटी, सब कितना तैयार करा, बाहर तैयार करा, भीतर तैयार करा, दो पांव दिए, दो आंखें दी, किसी को नहीं दी बेचारे को, है कितना कुछ दिया, मन में उमंगे दी, और फिर पैदा करा, और उसका ये हाल, ये तो कमाल हो गया जो मेरी समझ के बाहर है। अब यह हाल क्यों हो गया, कोई एक जवाब दे। एक ही कारण इस हेतु जवाबदार है मनुष्य का जो ये हाल हुआ पड़ा युगों से, एक ही कारण जवाबदार है। कोई बताए क्यों? माइक देना।
क्योंकि मनुष्य बेहोश हो गया है।
नहीं, वो तो बराबर है, बोलो बोलो।
सर एक्चुअली वो करना जो चाहता है वो कर नहीं पाता, वो दूसरी दुनिया की वजह से, कि चाहता कुछ और है और कर रहा कुछ और है।
वो तो बराबर है। पहले पहले दिन में एक ही घंटे में समझ में आ गया, पंद्रह मिनट में ही। वेरी फास्ट, गुड। क्योंकि पहली बार जो आते हैं ना, उनको लगता है कि ये तो सब छीन रहा हमसे, हम क्या मूर्ख हैं। नहीं नहीं नहीं, गलती होती है, दूर करो बस। कारण बताए कोई, इतनी फसावट क्यों है?
हेलो हेलो सर बाहरी ज्ञानों के कारण सुन सुन के सब कुछ अपने अंदर की नहीं सुनता था बाहर सुन सुन के सब वो फंसा पड़ा है।
सीधी सी बात है कर्म वो कर्म जो कर रहा है is going in the wrong direction.
मनुष्य की जो रॉन्ग कंडीशनिंग है और जो कंफ्यूजन होते हैं अपने क्या करना है क्या नहीं करना है जो बाहर की दुनिया से जो कंफ्यूजन पैदा हुए हैं तो उसकी वजह से वो प्रॉब्लम है।
बता।
सर हेलो या सो सो जो अज्ञानता के कारण हम लोग अपना प्रकृति के जो स्वभाव से बिछड़ गए हैं जिसके कारण हमको भेजा गया था तो उस कारण।
हाँ।
सर
मैं बताता हूँ। हाँ बोल।
आ, जो प्रेम और क्रोध हमारे अंदर उसको दबाया जाता है।
तू यार बोला मत कर। तू किताब पढ़ के कहीं कुछ भी कनेक्ट कर लेता मेरी बातों को मैं इसलिए आज मैंने सबसे पहले बोला कि मेरी बात सुनने वाले रिपीट तब करे जब पक्का मामला हो।
नहीं सर।
मिक्सिंग मत करे बैठ जा। नहीं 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 कुछ नहीं। नहीं नहीं मिक्सिंग मत करो यार देखो एकदम कॉन्टेक्स्ट पे स्ट्रेट बेंगे सीख जाओ समझ जाओ। सिंपल बात है कि यह पूरा जगत नियमों द्वारा कंट्रोल्ड है। समझ लेना। आपके जीने के भी नियम बने हुए हैं, आपके महान बनने के भी नियम बने हुए हैं, और आपस में कैसे रहना मनुष्यों को मनुष्यों से उसके नियम बने हुए हैं। नियम तोड़ा नहीं कि मरे नहीं। वहाँ पर कोई पंडित मौलवी पादरी नहीं बैठा है कि गंगा में नहा देख लूँगा मैं। मैंने अंगूठी पहनी थी, मैं अभी चार धाम गया था, मैंने हज की यात्रा करी, मर! हज में भी एक्सीडेंट हो जाते, भटाक, गायब, है ना? चार धाम में जाने वाली बसें डिशुइंग डिशुइंग, गाड़ी में मूर्ति बिशुइंग, कुछ काम नहीं आ रहा है। ये सब तो जीवन के मामूली सत्य हैं। वहाँ पर कोई ऐसा हवलदार नहीं है जो आपसे रिश्वत ले ले, ये कल्पना करना, सोचो। इसलिए मैंने कहा ना कि शैतान की दिक्कत यह है कि शैतान कुछ भी सोचेगा, भगवान भी सोचेगा, प्रकृति भी सोचेगा, तो लेन देन की सोचेगा, <laughs> है ना, कि मामला ले दे के सलट जाएगा। इससे ऊपर क्या सोचेगा वो? अब आप सोचो, मनुष्य का आईक्यू 500 करोड़ लोग, 10 करोड़ माइनस करो, चलो बुद्धिमानों की संख्या काफी बढ़ गई आज फॉर द फ़र्स्ट टाइम, वरना पुराने जमाने में तो थे ही नहीं बुद्धिमान, और इसीलिए गाड़े में घूम रहे थे। लेकिन ऐसा ठसा दिया कि वो सब महान थे, भले बीबी दाव पे लगा रहे, समझ लेना, दिमाग को तो खत्म कर दिया, मार डाला, मार डाला मनुष्य को, पूरी तरह से मार डाला है।
अरे काहे के महान थे? गाड़े में घूमते थे, कच्चा खाना खाते थे, महान आज का मनुष्य है जो चाँद तारों पर राज कर रहा है, वो महान है। और आज कम से कम दस करोड़ लोग हैं जो अपर बॉक्स से निकलकर नीचे की तरफ जा रहे हैं, और इसीलिए इतनी प्रगति हो रही है। ये प्रगति क्यों हो रही है? इन मूर्खों के भरोसे हो रही क्या? लोग नीचे जा रहे हैं, समझ रहे हैं, जाग रहे हैं। इन्होंने कहा कितना पक्का ऑब्जर्वेशन, और पहली बार सुनने आए है ना। तो मेरी जरूरत है ऐसा भी नहीं है। प्रकृति ने व्यवस्था ऐसी कर रखी कि आपको Krishna की जरूरत है ऐसा भी नहीं है। वेल इक्विप्ड भेजा है, किसी की जरूरत नहीं है आपको, किसी की जरूरत किसी इंसान को नहीं है। जो लाओ से कहते हैं ना ताओ ते चिंग में कि यदि आपको संसार का संपूर्ण ज्ञान चाहिए और संसार की संपूर्ण शक्ति चाहिए तो कमरे के बाहर एक क्षण को झांकना पर्याप्त है, काफी है इतना। लेकिन झांकेगा कौन जो जिंदा होगा? जिंदा ही नहीं रहने दिया तो करेगा क्या? वरना रियली में इंप्रेस हुआ, कितना पक्का ऑब्जर्वेशन कि हाँ दो दुनिया है, एक दबा रही है और एक उछलने को बेकरार है, दोनों में झगड़ा है, यही समस्या है। अब सिंपल समझो, मनुष्य आपस में साथ में रहते हैं, है ना। अब ऐसा तो नहीं है कि मनुष्य ही आपस में साथ में रहते हैं, है ना। जरा समझना, rishtey, आप चाँद तारों हवा पानी के साथ में भी रहते हैं, रहते हैं ना, जानवरों के साथ भी रहते हैं जिनको शौक है। आप कुर्सी टेबल पेन कागज के साथ भी रहते हैं। ये सब rishtey ही हैं। ऐसा नहीं है कि मनुष्य से मनुष्य के rishtey के अलग नियम हैं और चाँद तारों के कागज पेन के और जानवरों के साथ रहने के अलग नियम है। नियम नियम है, बड़े ध्यान से समझ लेना, नियम नियम है। विज्ञान ने क्या किया? विज्ञान ने नियम जाने, नियम जाने कहां से कहां पहुंचा दिया। ये मूर्ख मनुष्य जिन महान लोगों की दुहाइयां दे रहा है, उन गाड़े पर घूमने वालों से और नंगे पांव चलने वालों से, उनकी दुनिया से आज की दुनिया कहां पहुंचा दी।
और इसीलिए मैं कहता हूं कि उन लोगों की चर्चाएं बंद करो। क्या बंदी करो, और नहीं तो गाड़े में घूमो, नंगे पांव घूमो, मोबाइल मत वापरो, किसी को कुछ भी संदेशा देना है ना तो दौड़ते हो जाओ और दे के आ जाओ। वापरना सब बुद्धिमानों का, वापरना उन लोगों का जो भगवान की दुनिया में रहे बेचारे, उनको गाली भी देना, उन्हीं का वापरना। और महान इनको कहना, मूर्खों के सम्मेलन के सबसे बड़े मूर्खों को। गलत है ये। तो थोड़ा सा समझो, हर चीज रिश्ता है, नियम अलग से नहीं है। आप नियम तोड़ रहे हो, बुरी तरह से फंस रहे हो।
I Am Gita by Deep Trivedi is the number one bestseller at Amazon. I Am Gita is also a bestseller at all leading bookstores of India. I Am Gita, Psychology of Bhagavad Gita explained like never before with essence of all 700 shlokas.
अब सूर्य, चांद, तारे, हवा, पानी सबको मालूम है ना, है ना? हाँ हाँ। कभी किसी ने सोचा, ईमानदारी से बताओ, कि सूर्य से उसका कुछ रिश्ता है? ईमानदारी से बताना। अभी गलत हुआ नहीं, एक ने भी हाथ ऊपर नहीं करा। हम जी क्या रहे हैं सोचो, कितना बेहोश कर दिया है। अब इसमें प्रकृति क्या गलती? आपको आंखें दी, सूर्य दिया, रिश्ता है, आपको मालूम है। हवा से आपका रिश्ता है, पानी से आपका रिश्ता है, पृथ्वी से आपका रिश्ता है। और ये चार में से किसी से भी पल भर के लिए रिश्ता टूट जाए तो किसी शास्त्र का कोई मंत्र काम नहीं आएगा, है ना? आएगा नहीं। नहीं। अब कितना बेहोश कर दिया है मनुष्य को, कितनी सामान्य बात है। अब उनसे जो रिश्ता है उसमें कोई गड़बड़ नहीं है। हो रही है गड़बड़? अच्छा चलो, अभी कोई सिंपल बताओ कि सूर्य से मनुष्य का रिश्ता क्या है, हवा से मनुष्य का रिश्ता क्या है, कोई बताए, बताओ, शांति से बताओ। अरे यार सिंपल बात है, क्या रिश्ता है बताओ।
सर, सर
हाँ बोलो, कौन बोल रहा है?
जो अपने जो सूर्य में है, जो पंच महाभूत है, वो सब हमारे शरीर में भी है। आज हमारा जो शरीर, मैंने जो एक
बड़ी बड़ी बातें छोड़ो, अपन तो सूर्य से बात करें।
सूर्य, सूर्य की अग्नि है, सूर्य की अग्नि है, हमारे तेज है अपने शरीर में, तो पंच महाभूत,
देखो मेरी बात समझो, मेरी बात समझो, ये सब मैंने बोला ना शास्त्रों की बातें उनको पास रहने दो, कौन से भूत कौन सी कुंडलिनी, मैं सिंपल पूछ रहा हूँ, सूर्य ऊपर है और आप यहाँ पर हो, आपसे उसका रिश्ता है ना, बस इतनी बात बोली मैंने।
क्योंकि धरती वहां से ही धरती पैदा हुई है और धरती से हम पैदा हुए।
अभी किसने बोला आपको?
अभी तुम ना पढ़ पुड़ा के जने कहाँ पहुँच जाते हो, उठने को तैयार नहीं होते हो, मैं जगाता हूँ फिर सो जाते हो, मैं जगाता हूँ फिर सो जाते हो, गलत बात है।
तो उसका सर।
आप छोड़ो,
सूर्य से सूर्य से अपने को ऊर्जा मिलती है और हम फ्रेश हो जाते हैं सवेरे।
ठीक है, चलो बोलो। सूर्य हवा सब पूछा मैंने,
सूर्य से हमें रोशनी मिलती है और हवा से हमें ऑक्सीजन मिलता है।
मिलती है, बिल्कुल मिलती है। तो रिश्ता क्या है लेकिन माइक पास करो ना,
तो यही रिश्ता अगर ये नहीं होगा तो हम जी नहीं पाएंगे, अगर हवा नहीं होगी तो हम जी नहीं पाएंगे।
ठीक है। वो रिश्ते का बेस क्या है?
रोशनी
चलो,
रिश्ते का बेस।
अरे यार रिश्ता तो है, उसके बगैर जी नहीं पाओगे, है ना। मियाँ बीवी बच्चे भगवान मूर्ति सबके बगैर जी लोगे, फिर भी महत्व किसको दे रहे हो? अभी सिंपल मैं पूछ रहा हूं, सूर्य हवा आपका एक रिश्ता है, उसका बेस क्या है?
सर सूर्य हमें रोशनी देता है लेकिन उसका महत्व हमारी आँखों से है, हम कुछ देख पाते हैं तभी सूर्य की प्रशंसा कर पाते हैं।
ये रिश्ता है, रिश्तों का बेस क्या है बताओ, बता बता बताओ, पीछे माइक दो, पीछे माइक दो।
हेलो हाँ सर, हम जो है उन पर डिपेंड हैं, वो हम पे डिपेंड है, एक दूसरे का सहयोग आत्म।
सूर्य क्या डिपेंड है तुम्हारे पे?
सर वो भी तो सर दे रहा है, तो वो हमारे लिए दे रहा है, तो उसको भी तो कुछ है।
नहीं, कैसे डिपेंड है बता। तू अभी घर से बाहर नहीं निकलेगा तो कल सूर्य नहीं निकलेगा?
सर नहीं, तो सब लोग जो भी है अपनी प्रकृति में, जैसे सबके लिए वो रोशनी, तो वो एक दूसरे पर डिपेंड।
नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसा देखो, एक तो है ना, हमेशा ध्यान रखना, यदि आपको जागना है, ज्ञानी होना है, तो ज्ञान एक सामान्य बात है, उसमें ऊंची ऊंची बातें लाओ मत। पंच महाभूत न, अंगड़ी न, ये कुंडली न, ये चक्र न, वो चक्र न, ये गुरु न, वो गुरु न, ये भगवान और ये त्रिशूल न, ये सब लाओ मत। आपको ज्ञानी बनना है ना, ये जितनी बातें करते हो यूरोप में इसमें से कोई कुछ नहीं जानता है, हैं? कितने ज्ञानी है यार। चलो बोलो,
ये सब, ये जो भी सारे हैं वो प्रकृति के अंग है और हम भी एक प्रकृति के अंग है।
मैं सिर्फ सूर्य और हवा की पूछ रहा हूं, रिश्ता, रिश्ते का बेस क्या है?
सूर्य।
मैं ना सवाल समझो, आपका रिश्ता उसका बेस क्या है?
सर बेसिकली ये रिश्ते का बेस ये है गिव एंड टेक। वो हमें रोशनी दे रहा है, वो ऑक्सीजन दे रहा है और हम उनसे, हम उनसे ले रहे हैं, उनसे ऊर्जा रहे
आप क्या दे रहे हो? आप दे क्या रहे हो? गिव एंड टेक बोला, दे क्या रहे हो? और ये बात तुम्हारा बात सही है, अगर तुम नहीं दोगी तो बेचारा उगेगा नहीं, चमकेगा नहीं, रोशनी दे नहीं पाएगा, नहीं तो, तो दे क्या रहे हो?
नहीं, नहीं, नहीं। नहीं, मतलब he is a giver and we are a take, मतलब वी आर टेकर, मतलब गिव and taker वैसे।
अच्छा, तो give and take, give and take तो, गिव एंड टेक तो हट गया, गिव एंड टेक तो हट गया, ठीक है चलो
हाँ।
सर, सर कुदरत का हिस्सा है वो भी और कुदरत का हिस्सा है हम भी, तो प्रकृति एक हिस्सा है।
बोलो। नहीं वो नहीं कह रहा हूं, आप, आप कुदरत में ना पूछा ही नहीं। छोटा सा सवाल, सूर्य हवा आपके रिश्ते का बेस क्या है?
सर जो पुनीत ने बोला कि वी आर डिपेंडेंट, मैं सिर्फ उस बात से एग्री करता हूँ कि हमारी लाइफ उन्हीं पर डिपेंडेंट है, बिकॉज सूर्य से हमें ऑक्सीजन मिलता है, देन फल फूल सब उगते हैं, एंड देन यू नो हवा से हमें, तो मैं फर्स्ट बात से एग्री करता हूँ कि आवर लाइफ इज डिपेंडेंट।
वो सब तो सबने बोल दिया, वो हो गया, हो गया।
सूर्य से जो रिलेशन है उसका बेस रोशनी है और हवा से जो रिलेशन है उसका बेस सांस लेना है।
जीवन।
नहीं, देखो मैं बताता हूँ, अपन छोड़ो अभी इसको, देखो अभी मैं बताता हूँ, सिंपल समझो। कोई और है? ट्राई करो, हाँ करो, वेरी गुड। माइक देना, माइक देना।
अ, ऐसा है सर, आपने जो अ, ये बताया था कि सब लॉज से जुड़े हुए हैं, तो ये यूनिवर्सल लॉज में वो सूर्य और हवा भी जुड़ी हुई है हमारे के साथ।
ये रिश्ता हुआ क्या? रिश्ते का बेस क्या है? देखो बैठ जाओ, बैठो, शांति समझो। देखो एक चीज तो समझो कि आप लोग जो यहां बैठे हो वो सामान्य मनुष्य का जो आईक्यू, ज्ञान और जीवन है उससे सबका दस बीस हजार गुना अच्छा है। ये बात तो समझ में आ रही है, है ना? सामान्य मनुष्य का तो बड़ा बुरा हाल है, आप उससे अच्छे हो। अब जो मैं कहना चाह रहा हूं और आप समझना शुरू करो फास्ट, कि मैंने कहा और सबसे पूछा कि आपका सूर्य से हवा से एक रिश्ता है, कभी आपने ऐसा सोचा? नहीं सोचा। अब यदि आप लोगों का ये हाल है तो उन विचारों की सुनो जो पूरी तरह से बर्बाद हो चुके हैं। क्या सोचेंगे वो, क्या देखेंगे वो, जिसके बगैर हम पल भर जी नहीं सकते, हमने कभी नहीं सोचा कि उससे हमारा रिश्ता है। हम्म, अच्छा, अब एक बार फिर सवाल घुमा के पूछता हूं, आप जवाब दो। एक रिश्ता आपका सूर्य से है और एक रिश्ता आपका माता पिता पत्नी से है, है ना? दोनों में फर्क क्या है? चलो मैं चाहता हूं आप और सोचो शांति से, हालांकि आज वक्त की कमी है। बोलो फर्क क्या है?
सर, हम प्रकृति का प्रकृति का हिस्सा है।
माइक पास में लो।
प्रकृति,
बड़ी बड़ी बातें नहीं, मैंने क्या पूछा, दोनों रिश्तों में फर्क क्या है? अभी प्रकृति का हिस्सा माँ बाप भी है, है ना? माँ बाप प्रकृति का हिस्सा नहीं है। माइक दो, माइक दो, माइक दो।
सूर्य और प्रकृति, सब प्रकृति के हम भी छोटे से छोटे हिस्से हैं।
मैंने सवाल क्या पूछा, दोनों रिश्तों में फर्क क्या है? आप जब भी बड़े शब्द यूज करोगे ना, समझ लेना, जो जितने बड़े शब्द यूज करेगा वो लिख के रख ले इस दीवार पे, वो सोया हुआ है और मूर्ख है। जीवन बड़ा सामान्य है, छोटी छोटी बातों में ही ज्ञान है। बड़े बड़े शब्द, बड़ी बड़ी बातें, बड़े बड़े चक्र बना के तो सारे पैसे लेके बैठे ही है।
हेलो सर, माँ बाप के बिना रह सकते हैं, सूर्य के बिना नहीं रह सकते।
हेलो। हाँ सर, माँ बाप हमसे एक्सपेक्टेशन रखते हैं, सूरज नहीं रखता।
ठीक है, ये कह रहे थे आप, ठीक है।
I Am Gita by Deep Trivedi is the number one bestseller at Amazon. I Am Gita is also a bestseller at all leading bookstores of India. I Am Gita, Psychology of Bhagavad Gita explained like never before with essence of all 700 shlokas.
देखो, अब एक चीज आप लिख लो, बड़े अच्छे से समझ लेना कि छोटा कण हो या मनुष्य हो, छोटे कण में भी जीवन है, है ना, और मनुष्य में भी जीवन है, और नियम दोनों पे एक ही लागू है, अलग नियम नहीं है। तो दो बात समझना, सूर्य से आपका रिश्ता है, आपके और सूर्य के बीच में जो रिश्ता है उसमें कोई उलझन नहीं हो रही है, हो रही है? झगड़ा, फसाद, टेंशन, स्ट्रेस, दुश्मनावट, कुछ भी गड़बड़ हो रही है? जबकि रिश्ता आपका ज्यादा मजबूत सूर्य से है बजाय कि पत्नी से, बच्चों से। एग्री? हाँ। तो वो रिश्ता स्मूथ है जो आपकी लाइफ लाइन है। तो फिर ये ऑर्डिनरी पांच पैसे दस पैसे चवन्निया क्यों परेशान कर रही है, ये बताओ। हाँ, रिश्ते का बेस समझो। सूर्य से जो आपका रिश्ता है वो प्रकृति के नियम के अनुसार है, और ये ऐसा ज्ञान है जिन पे इन मूर्खों ने सोचा नहीं है। यदि सोचा होता और शास्त्र लिख दिए होते कि सूर्य से कैसे बिहेव करना, तो आपका सूर्य से भी रिश्ता तुड़वा के मानते। ये इसमें के दुष्ट और मूर्ख हैं, लेकिन सोचा नहीं तो बचे हुए हो। अब सूर्य से जो आपका रिश्ता है वो बड़ा सिंपल है कि सूर्य प्रकट है, रोशनी लेकर, विटामिन डी लेकर प्रकट है, जिसको जब चाहिए ले सकता है, सूर्य देने नहीं आता, लो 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 कहता है, नहीं लोगे तो मर जाओगे, मर जाओगे, मर जाओगे, ज्ञान दे रहा है, है ना, हिंट दे रहा है, हिंट दे रहा है कि मैं हूं, जबरदस्ती नहीं है। अब सिंपल समझो, अब वो रिश्ता आपका मनुष्यों के साथ नहीं है, है? जबरदस्ती तो बेस है रिश्तों का। मैं तेरा बाप हूं, मुझे लीगल राइट है परेशान करने का, ये हमारे रिश्ते हैं। और मैं बीवी हूं तो मुझे लीगल राइट है देखने का कि तू हंसे ना, लीगल राइट है। पंडितों का भी अपना लीगल राइट है, आप कब खाओगे कब पियोगे, नहीं तो नरक में सड़ोगे, है ना, है ना, लीगल राइट है, सबके पास लीगल राइट है यहां। जबरदस्ती जबरदस्ती प्रकृति का नियम तोड़ा। मैं बता रहा हूं आपको, हर प्रकार की जबरदस्ती का जबरदस्त चालान कट रहा है, इतना जिसकी आपको कल्पना नहीं है। और सुबह से शाम तक मैं एक सामान्य मनुष्य देखता हूं, वो भी दिन में कम से कम पांच सौ हजार जबरदस्तियां कर रहा है और चालान कट रहा है, ठाक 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 ठाक। वहां कोई इंसानियत नहीं है, वहां नियम है, समझ लेना, वहां इंसानियत नहीं है, नियम है। कोई दया नहीं है, कोई दान नहीं है, कोई छूट नहीं है, कुछ भी नहीं है, नियम है। और आपके पास क्षमता है, दी थी प्रकृति, स्पष्ट कह रही है मैंने क्षमता दी थी, नियम समझ लो, ना समझो मरो मरो मरो। शैतान की दुनिया है, सबके सब शैतान की दुनिया में फंसे पड़े, जबरदस्ती। वो विटामिन डी दे रहा है तो भी जबरदस्ती नहीं कर रहा है। सोचो, Krishna की गीता, क्या बात है, दुनिया के किसी भी शब्दों में उसका बखान नहीं किया जा सकता। ऐसी अद्भुत चीज कहने के बाद Krishna अंत में अर्जुन से कहते हैं कि सुन अर्जुन, जिसकी सुनने की इच्छा नहीं है किसी को भी उसे गीता उपदेश नहीं देना चाहिए, जबरदस्ती नहीं। Krishna ने एक ही जगह अलर्ट करा कि गीता पढ़ने वालों सुन लो, क्योंकि मैं तुम्हारे पाप का भागीदार नहीं बन सकता। मैं भी तुमसे कह रहा हूं, आपको मेरी बात फायदा पहुंचाती उठाओ, जियो, लेकिन दूसरा नहीं जीना चाहता तो जबरदस्ती मत करो। बस सुनने की इच्छा वाले से सोचो Krishna क्या कह रहे हैं। और यहां तो मैं कह रहा हूं पढ़, बच्चा बोलता बाप तू पढ़ा था, तेरा हाल मेरे को दिखता। नाइफ नाइफ, ये पंडित मौलवी पादरी दुष्टों की दुकान तुम तय करोगे, हद हो गई। दो हजार साल पहले कोई मूर्ख कुछ कह के गया और तुम उसके लिए हमको बोलोगे करना ही पड़ेगा, और सुन रहे हैं। ये शैतानों की दुनिया है, किसी को इंटरेस्ट नहीं है इसमें, मुझे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है, कुछ हो ही नहीं सकता।
ना Krishna, ना क्राइस्ट, ना प्रकृति कोई बचाने को नहीं खड़ा है। क्राइस्ट ये नहीं कह रहे हैं कि तुझे शैतान की दुनिया में मजा दे दूंगा, नहीं, मार है ना तेरी मर्जी, मार, जितना मरना उतना मर, मजा लेना है भगवान की दुनिया में आ जा। आज चल के तुझे मैं लेके चलूं एक ऐसे गगन के तले जहां गम न हो, आंसू न हो, हैं, बस प्यार ही प्यार मिले, वो दुनिया है। जबरदस्ती। बात समझ में आ गई? अब अब सवाल ये है कि बात तो समझ में आ गई है ना, कि आप जो कुछ भी दे रहे हो उसकी कीमत सूर्य के विटामिन डी या रोशनी से खरबों गुना खराब है, तो भी जबरदस्ती दे रहे हो। अब ये किसने सिखाया आपको? हैं? मतलब अहंकार ऐसा कि मैं भगवान हूं, मैं कह रहा हूं तू ले, मतलब ले, यही मतलब हुआ ना इसका। सीधा मैं साइकोलॉजिकल अर्थ निकालूं तो अर्थ क्या हुआ? आप कहना क्या चाह रहे हो किसी को भी कि मैं कह रहा हूं कर, क्यों? मुझे मालूम है। अरे बाप रे बाप, अब ये 500 करोड़ भगवान घूम रहे हैं, अंदर से शैतान है, आपस में रह रहे हैं, और एक जबरदस्ती भी खतरनाक परिणाम लेके आती है। हम 3 दिन इसी ऊंचाई पे चर्चा करेंगे। जिसको जबरदस्ती करना है वो मरे, उसके लिए कोई उपाय नहीं है। कितने लॉजिक दे दो, ये आपका प्रॉब्लम है, आपके लॉजिक आपका प्रॉब्लम है। शैतान की दुनिया खूब चिल्लाती है, ये ना करेंगे तो क्या होगा, वो ना करेंगे तो क्या होगा। अबे मूर्ख, ना तुझे सूर्य उगाना है ना तारे उगाना है, पिद्दी 50 चीजों पे डिपेंडेंट है, तेरी कोई हैसियत नहीं है, क्या होगा क्या होगा, ये नहीं वो नहीं, कर, कोशिश कर लो। मैं आज कह रहा हूं, जब ऊंचा सत्य बोलता हूं तो सीधी बात कह रहा हूं, कोशिश कर लो, थक जाओ तब आना। क्राइस्ट भी यही है, Krishna भी यही है, थक जाओ तब आना, जरूरी नहीं उनके साथ चलो, आज नहीं, आराम से। 1000 साल, 10,000 साल, 50,000 साल, सूर्य यहीं का यहीं है, वो कहीं नहीं जा रहा है। जा आप रहे हो, आप रहे हो, वो कहीं नहीं जा रहा है। सो मनुष्यों से मनुष्यों के रिश्तों में रत्ती भर जबरदस्ती कुदरत से अलाउड नहीं है, किसी भी कारण से, किसी भी बात के लिए। बात क्लियर हो गई? जब Krishna इतने बड़े गीता ज्ञान के लिए कह रहे हैं कि हे अर्जुन, जिसको नहीं सुनना है उसे कभी मत सुनाना, जबरदस्ती का की। अब कौन है इसमें से जो ये कह सकता है कि वो जबरदस्तियां कम करेगा आज से?
वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है ये। हम चर्चा करेंगे उसके परिणाम क्या आ रहे हैं उस पर भी मैं आपको बताऊंगा कि किस बुरी तरह से आप फंसे हैं जबरदस्ती कारण। लेकिन एक चीज समझो जो मैंने कही, जबरदस्ती नहीं हो सकती। आपकी सोच, आपका डर, आपके शैतान की दुनिया आपको बहुत डरा रही है, बहुत दौड़ा रही है, और आप इतने डरे हुए मरे हुए हो, क्या होगा क्या होगा। अरे यार, तुमको ना हवा बहानी ना ऑक्सीजन लानी, अभी 80 साल में से 30 साल सो रहे हो, बाकी जमाने भर की सुबह से शाम मूर्खताएं कर रहे हो, फिर अभी टिकट कट जाएगा डिशुम करके, हैं? अब उसमें क्या होगा क्या होगा क्या होगा, मरोगे मरोगे मरोगे। जबरदस्ती नहीं, मतलब जबरदस्ती नहीं। मैं एक उदाहरण देता हूं, समझो थोड़ा। क्या होगा ना, उसकी चर्चा भी अभी मैं नहीं कर रहा हूं, ये अलग विज्ञान है। जब उस पर आएंगे तो उसकी चर्चा भी कर लूंगा। लेकिन क्या होगा तो क्या हो गया आपके मुताबिक, कभी ये नहीं सोचा? सब किया, कुछ हुआ तो जबरदस्ती बंद करो, किसी को अलाउड नहीं है। इन दुष्टों को बोलने दो, नरक में सड़ेगा, ये सड़ेगा, वो सड़ेगा। कभी क्राइस्ट ने कहा हो तो मेरे पास आओ, कभी Krishna ने कहा हो तो मेरे पास आओ, बस मूर्खों की बात नहीं कर रहा। डन? सब जने कुछ भी हो जाए, मैं कह रहा हूं, समझ लेना, आप करोगे और मरोगे। ऐसे चालन कट रहे हैं कि तहस नहस कर दिया मनुष्य को। ठीक है, वेरी गुड। इतनी जल्दी मुझे उम्मीद नहीं थी।
I Am Gita by Deep Trivedi is the number one bestseller at Amazon. I Am Gita is also a bestseller at all leading bookstores of India. I Am Gita, Psychology of Bhagavad Gita explained like never before with essence of all 700 shlokas.